कलर्स की शो पिंजिरा खुबसूरती का में आप देख रहे हैं कि कैसे ओंकार मयूरा को लिखर पागल हो चुका है वो बस उसे पाना चाहता है अपना बनाना चाहता है और उसके लिए वो अपनी मा को उसके घर शवुन का थाल लेके भीज रहा है वह दूसी तरफ कुंदन और मेगा के रिष्टा भी धीरे धीरे आगे बढ़ेगा क्योंकि कुंदन को मेगा अच्छी लग गई है जल्दी शो में आप देखेंगे कि उन दोनों की शादी की तैयारिया शुरू हो जाएगी शो में आप देखेंगे कि कुंदन मयूरा के रूम में आता है और वो रूम को देखकर हैरान हो जाता है मेगा को लगता है कि कुंदन ने मयूरा को देख लिया है लेकिन मयूरा बैट के नीचे छपचाती है कुंदन मेगा से कहता है कि वो एक civil engineer है और वो चाहता है कि उसकी बीवी काम करे और independent रहे मेगा ये सबसुल को बहुत खुश होती है कि किसी ने उसमें सच में interest दिखाया है तब ही मयूरा का पैल जल जाता है और उस वज़ा से कुंदन उसे देख लेता है लेकिन असले ट्विस्ट तब आता है जब कुंदन मयूरा की ब्यूटी को देखकर बिल्कुल भी हैरान नहीं होता और वो उसे बेटा बुलाता है मेगा कुंदन के इस बरताव से बहुत खुश हो जाती है वहीं ओमकार अपनी मा को कहता है कि वो पियूश को बता दे कि कल वो मयूरा के घर शबुल लेकर जा रही है पियूश खुश हो जाएगा कि उसकी शादी हो रही है क्योंकि वो कब से उसकी शादी का इंतरतार कर रहा है ओमकार का मयूरा के पैर में जलने का निशान देखते ही वो उसके घर डॉक्टर भीज देता है और उसका इलाज करवाने के लिए वही कुंदन मेघा के परिवार के लिए मैंगोज भिजवाता है और ये देखकर मेघा खुश हो जाती है शो में आप देखेंगे कि मेघा और कुंदन के रिष्टे की बात आगे बढ़ेगी और होमकार की माय मयूरा के रिष्टा लेकर आएगी अब इसकी साथ कहानी में क्या लिए ट्वेस चाहता है ये जानने के लिए हमारे चानल को सब्स्क्राइब करना बिल्कुल ना भूलें